बहुत भाग्यवान हैं कि एक तो हमने मनुष्य का शरीर पाया है, दूसरे हम गुरु महाराज की सभा में बैठे हुए हैं। मनुष्य योनि ही कर्म योनि है, बाकी सब योनि तो भोग योनि है। मनुष्य योनि में ही इतनी क्षमता है कि हम अपने आप को ईश्वर में मिला सकते हैं, जो कि जहाँ की वास्तविक आनंद और शांति है। पर हम उसको भूल गए हैं, इस संसार को ही अपनी नियति समझ बैठे हैं और वहीं करने ना करने योग्य हम काम किए जा रहे हैं और दुखी रहते हैं। कुछ क्षणिक सुख तो मिलता है, पर फिर हम दुखी और शांत हो जाते हैं। जो कुछ लोग ईश्वर प्राप्ति के लिए सोचते हैं वो सुनी सुनाई बातों पर चलते हैं और कई प्रकार की भ्रांतियां पाल लेते हैं। सबसे पहले तो हर एक मनुष्य ईश्वर को अपने मत के अनुसार समझता है और पूरी जिंदगी उसी को श्रेष्ठ कर, श्रेष्ठ सिद्ध करने में और तर्क वितर्क में निकाल देता है। हमारे गुरु महाराज ने ईश्वर की बहुत अच्छी व्याख्या की है। उन्होंने कहा है कि ईश्वर एक शक्ति है जिसका ना नाम है ना रूप है, जिसने जिस रूप में उसे देखा उसी रूप में उसे मिला। फिर जो कुछ आगे की सोचते हैं ईश्वर से मिलने के लिए, वो ये सोचते हैं कि हम गृहस्थ जीवन को त्यागना पड़ेगा और जंगलों में जाना पड़ेगा, जो कि एक बहुत ही कठिन काम है, संन्यास लेना पड़ेगा। गुरु महाराज ने कहा कि हम गृहस्थ जीवन में रहकर ही ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं। ईश्वर को प्राप्त करने के लिए संन्यास लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जब हम ईश्वर से मिलने लायक होते हैं वो एक हमारी मानसिक अवस्था है। वो मानसिक अवस्था हमें गृहस्थ जीवन में भी रह के मिल सकती है। अगर हम संन्यास भी ले लेते हैं और हमारे विचार में गृहस्थी और लोभ लालच ही रहते हैं तो हम लोग गृहस्थी हैं। हम गृहस्थ के सब काम करते हुए अपनी लौ ईश्वर में लगाए रखें, यही सच्चा संन्यास है कि हम इस गृहस्थ में भी रहें और ईश्वर से भी मिले रहें। फिर हम ईश्वर से कैसे मिलें, इसके लिए ज़रूरी ये है कि हम लोगों को कोई एक ऐसा संत पुरुष मिले जो कि ईश्वर से मिलने का रास्ता जानता हो, उसी को गुरु कहा जाता है। ये जब हमको पूरी तरह समर्थ पुरुष गुरु मिल जाता है जो कि स्वयं में ऐसा शक्तिशाली होता है, तब ऐसा मिल जाए तो हमें उनके बताए हुए रास्ते पर चल के हम ईश्वर से मिल सकते हैं। हमारे गुरु महाराज ऐसी समर्थ गुरु थे जिन्होंने इस पृथ्वी पर हम लोगों के कल्याण के लिए ही अवतार लिया था। उन्होंने कहा कि ईश्वर का अंश हमारे अंदर विद्यमान है, जो हमारी आत्मा है वो ईश्वर का अंश है, पर उसे हम भूले बैठे हैं।
ईश्वर प्राप्ति के लिए हमको आत्मज्ञान प्राप्त करना पड़ेगा। इसके लिए हमको अपनी वृत्ति को समेट के उसको अंतर्मुखी करना पड़ेगा और अपने अंदर की साधना करनी पड़ेगी। इसके लिए कई संतों ने अलग अलग साधना बताई। जो गुरु महाराज ने साधना बताई है, जो अभी हम अब कर रहे थे, वो बहुत ही युग की आवश्यकता को देखते हुए बहुत ही सरल है और शक्तिशाली है। महर्षि पतंजलि ने इसके लिए आठ सूत्र की साधना बताई। यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि। हमारे गुरु महाराज ने इसको धारणा, ध्यान और समाधि पर ले आए। उन्होंने कहा कि जब हमारे, जब हम ये साधना करेंगे तो हमारे विचार हमारे अधिकार में आएंगे। जब विचार हमारे अधिकार में आ जाएंगे तो बाकी सब कुछ तो अपने आप ही सध जाएगा। इसके लिए जब हम किसी एक धारणा पर ध्यान लगाते हैं तो हमारा मन एकाग्र होने लगता है। मन का स्वभाव ही चंचल है। ये जब एकाग्र होने की जब हम क्रिया करते हैं तो उसके स्वभाव के विपरीत होती है, जो कि इतनी आसान नहीं है। मन हमारा इधर उधर भागता है, फिर हम उसको उसी स्थान पे लाते हैं। जब हम इस साधना को शुरू करते हैं तो हम पर तीन अवस्थाएं आती हैं। पहली अवस्था में हमारे, क्योंकि मन नए काम में उसको लगता है तो ध्यान में उसको मन लगता है, साधक बड़ा खुश हो जाता है। फिर दूसरी अवस्था आती है जब मन उसके अंतरात्मा में पन्ने पलटने लगता है, उसके संस्कार उसके सामने आने लगते हैं। तब साधक को लगता है कि मेरा पतन हो गया और वो इस साधना को छोड़ बैठता है, पर ऐसा नहीं करना चाहिए। आगे की अवस्था में मन थक थका के चुप बैठ जाता है और हमारे अधिकार में आता है। जब मन हमारे अधिकार में आ जाता है तो हमारा, हम लोग विचार शून्य हो जाते हैं। मतलब विचार करने की हम पर क्षमता तो है, पर हमें वो क्षमता आ जाती है कि हम विचार ना करें। यही ध्यान कहलाता है और ध्यान की गहरी अवस्था समाधि है, जिसमें समाधि आ जाती है तो उसके बाद हमको आत्मज्ञान प्राप्त होता है। आत्मज्ञान प्राप्त करने से हमको इस दुनिया की वास्तविकता का पता लगता है और हम उस अवस्था में पहुंच जाते हैं, त्रिगुणातीत अवस्था कहलाती है। इसमें जो प्रकृति की तीन धाराएं आ रही हैं, सत, रस और तम, जो कि हमारे विचारों को प्रभावित कर रही हैं, वो समता में आ जाती हैं। हम लोग जो गीता में लिखा है साम्य अवस्था, उसमें पहुंच जाते हैं। हमारी इच्छाएं नहीं रहती हैं, हमारी इच्छाएं ईश्वर में मिल जाती हैं। वही हमारे लिए ईश्वर प्राप्ति की अवस्था है।
बस इस अवस्था को प्राप्त करने के लिए हमको जो गुरु महाराज की साधना है वो बहुत ही ध्यान और श्रद्धापूर्वक करनी चाहिए, क्योंकि माया के प्रभाव से कभी-कभी हम लोगों के मन में ये आ जाता है ये साधना हमारे लिए ठीक नहीं है, पर ऐसा नहीं है। हम इस सत्संग के इतिहास पर अगर नजर डालें तो कई महापुरुष ने इस साधना पर चल के पूर्णता प्राप्त की है। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लोग आलस में आ जाते हैं या गप्पों के कारण इस साधना को हम रोज़ नहीं कर सकते हैं। हमें बड़ा पक्का इरादा कर लेना चाहिए कि हम ये साधना सुबह शाम रोज़ करेंगे, क्योंकि ना करने से हम पीछे हट जाते हैं। हमें धैर्य और साहस से भी काम लेना पड़ता है, क्योंकि हमारी अवस्था हमेशा एक सी नहीं रहती है। एक सी अवस्था में स्थिरता आ जाती है जो कि साधक के लिए उचित नहीं है। जब तक पूर्णता प्राप्त ना हो, जब तक अवस्थाएं बदलती रहती हैं, उस समय सा-, साधक को साहस से काम लेना पड़ता है। और माया के प्रभाव में कभी-कभी इतना प्रबल वेग होता है कि हम लोग उसको स्वयं नहीं संभाल सकते, तो हमें अपने गुरु महाराज से प्रार्थना करनी चाहिए। तब हमें ऐसा प्रतीत होगा कि ऊपर से कोई एक शक्ति आती है और हमें उस रास्ते से आगे निकाल देती है। मैं गुरु महाराज से प्रार्थना करता हूँ कि यहाँ उपस्थित हर एक आदमी को अपना आशीर्वाद प्रदान करें, जिससे कि वो उनके बताए हुए रास्ते पर चल सकें।